नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों, आज के जो वीडियो इसमें हम बात करेंगे डी टी प्लस के द्वारा हाल ही में जो महत्वपूर्ण अपडेट जारी की गई है। और अगर आप इन सभी की सभी अपडेटों को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और साथ में जो घंटे वाले कोना है इसे जोर दबाएँ, जिससे जो आपको हमारे आने वाले जो वीडियो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों, वीडियो के अंत में एक और जो महत्वपूर्ण अपडेट है तो हम उसके बारे में भी जो देखेंगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो इस समय जो हम यहाँ पर ये जो डी टी प्लस भी जो है इनकी जो मेन जो वेबसाइट है हम इस पर है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे नोटिस जो है हाल ही में जारी हुए हैं। पहला नोटिस है यहाँ पर रिजल्ट नोटिस, और रिजल्ट नोटिस नंबर है चौदह जीरो चार और TECHNICAL ASSISTANT BEAUTY CULTURE, post code है एक सौ दो बटे बीस। दूसरा जो यहाँ पर नोटिस आया है यह है रिजेक्शन नोटिस चौदह सौ पाँच और TECHNICAL ASSISTANT BEAUTY CULTURE में ही, और POST CODE है एक सौ दो बटे बीस। और जो यहाँ पर तीसरा जो नोटिस आया है यह है नोटिस नंबर चौदह जीरो छः और यह है सीनियर साइंटिफिक ASSISTANT में, POST CODE है यहाँ पर चौदह सत्तावन बटे बीस। चौथा जो यहाँ पर आया है ये रहेगा मेन नोटिस है और TECHNICAL ASSISTANT के लिए फैशन डिजाइन में, POST CODE है एक सौ सोलह बटे बीस। पांचवा जो नोटिस आया है ये रहेगा candidate for the post of PhD English male, post code पच्चीस बटे बीस के लिए। छठा जो यहाँ पर नोटिस आया है ये रहेगा नोटिस नंबर तेरह सौ उन्नीस PGT fine art female के लिए, POST CODE है यहाँ पर चौरासी बटे बीस। सातवां जो यहाँ पर नोटिस आया है ये रहेगा नोटिस नंबर चौदह सौ तीन PGT economics male, post code छियासठ बटे बीस के लिए। आठवां जो यहाँ पर नोटिस आया है ये रहेगा notice of release of marks and calling endorsement for the post of TECHNICAL ASSISTANT electronics and communication में, POST CODE है एक सौ बारह बटे बीस। तो ये जो है आठ नोटिस हाल ही में जारी हुए हैं।
तो जैसे ही हम यहाँ पर ये पहले वाला जो नोटिस है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज आएगा। उसके बाद आपने नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर ये लिंक दिखाई देगा, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और उसके बाद जो आपके सामने एक नया पेज आएगा, तो ये आप देख सकते हैं। डेट है यहाँ पर पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, रिजल्ट नोटिस नंबर है चौदह जीरो चार, TECHNICAL ASSISTANT beauty culture, post code है एक सौ दो बटे बीस। और ये आप देख सकते हैं dsssb its advertisement number पाँच बीस advertisement total one vacancy OBC के लिए for the post of TECHNICAL ASSISTANT में अंडर POST CODE एक सौ बटे एक सौ दो बटे बीस। और online exam was conducted on छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस एंड टोटल ऑफ ग्यारह candidate appear. Mark statement of the above post have been upload on the board website. तो ये कैंडिडेट अगर अपने मार्क्स देखना चाहते हैं तो ओ आर एस पर जाकर देख सकते हैं, जहाँ से आपने जो फॉर्म फिल किया था। और based on the performance in the online exam no candidate has been found suitable in OBC category. तो कोई सुटेबल यहाँ पर नहीं बताया गया है। The above result for the said post will be subject outcome of pending court case. तो ये आप इसमें देख सकते हैं, कोई इसमें यहाँ पर सुटेबल ये नहीं बता रहे हैं। तो ये यहाँ पर पहला जो हमारा नोटिस था। अब जब हम यहाँ पर जो दूसरा जो नोटिस है उसको देखेंगे। तो अब जब यहाँ पर जो दूसरा जो नोटिस है हम इस पर आ गए हैं और डेट रहेगी पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस और रिजेक्शन नोटिस ये रहेगा। और रिजेक्ट क्या, क्या कुछ है इसमें आप देख सकते हैं। दो रोल नंबर यहाँ पर ये बताए गए हैं और रिमार्क साइड में दिए गए हैं, candidate did not upload the dossier within the suitable time. तो ये दोनों ही ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने समय पर अपना जो डोसर पर जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने थे ये अपलोड नहीं किए हैं। तो दो जो कैंडिडेट हैं इनके लिए जारी हुआ है, तो ये यहाँ पर इनका जारी रिजेक्ट हो गए हैं। तो ये यहाँ पर दूसरा नोटिस था। अब जो हम यहाँ पर जो तीसरा जो नोटिस है उसको देखेंगे। तो अब जब यहाँ पर जो तीसरा जो नोटिस है इस पर आ गए हैं, नोटिस नंबर चौदह जीरो छः, सीनियर साइंटिफिक ASSISTANT और POST CODE है सत्तावन बटे बीस के लिए। ऑनलाइन इनका एग्जाम हुआ था ये अठारह नौ दो हज़ार इक्कीस को और टोटल एक सौ दो candidate appear. The marks statement of the post have been upload. तो इनके मार्क्स ये और एस पर अपलोड हो चुके हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। और based on the performance in the online exam total सोलह candidate who have ten, uh, obtain mark above or equal cut off marks their respective category as detailed below have been provisionally shortlisted to upload their, uh, requested document in e-dossier.
तो ये जो यहाँ पर कैंडिडेट बताए गए हैं, इनको ई डोसर पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला गया है। ईमेल एसएमएस आपके पास आया होगा और क्या कुछ यहाँ पर cut cut off category wise क्या कुछ है ये आप देख सकते हैं। Cut off marks uploading of e dossier out of दो सौ मार्क्स, दो सौ में से ये रहेगा। यू आर क्या है इक्यानवे पॉइंट पाँच जीरो और ओ बी सी के है सत्तर पॉइंट टू फाइव। तो ये कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें। तो इनको जो है ई डोसर पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला गया है और इनके लिए जो लिंक है ये आप देख सकते हैं छब्बीस ग्यारह से लेकर दस बारह दो हज़ार इक्कीस। तो छब्बीस से लेकर दस तारीख तक का इनका पास समय है। तो इससे पहले पहले आपने डॉक्यूमेंट ये डोसर पर ये अपलोड करने होंगे। तो ये आप इसमें देख सकते हैं। तो ये हमारा तीसरा नोटिस था। अब यहाँ पर जो चौथा जो नोटिस है उसको देखेंगे। तो अब जब यहाँ पर जो चौथा जो नोटिस है हम इस पर आ गए हैं और मेन रिजल्ट नोटिस के लिए यहाँ पर आया है और नंबर है आठ सौ तेरह, TECHNICAL ASSITANT फैशन डिज़ाइन में। और यहाँ पर भी ये जो कैंडिडेट नो इसके लिए सिलेक्ट हुए हैं ये देख सकते हैं। और इसका एक कैंडिडेट यहाँ पर ये रहेगा। On the basis of written exam held on चौदह आठ दो हज़ार इक्कीस को इनका एग्जाम हुआ था। POST CODE है ये एक सौ सोलह बटे बीस। तो एक कैंडिडेट यहाँ पर इसमें बताया गया है। और E W S category no suitable qualify, E W S में कोई नहीं है। ये P H D, P H D क्या है इसमें भी कोई कैंडिडेट नहीं है। तो एक ही कैंडिडेट का यहाँ पर ये इसमें सिलेक्शन दिखाया गया है और आप अपने अनुसार इसमें ये देख सकते हैं। और इसकी क्या कुछ यहाँ पर कट ऑफ है आप ये भी देख सकते हैं। नंबर दस में दिखाया गया है category wise marks obtained by this last selected candidate have been as under. और अब यू आर में कोई नहीं है, ओ बी सी के है इक्यासी पॉइंट जीरो जीरो और एस सी एस टी का यहाँ पर और किसी भी का कोई कैटेगरी का कोई कैंडिडेट नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं। और वेटिंग पैनल लिस्ट, तो ये भी यहाँ पर इसमें कोई नहीं है शायद, तो आप अपने अनुसार इसको देख सकते हैं। तो यह जो यहाँ पर हमारा चौथा नोटिस था। अब जब हम यहाँ पर पांचवा जो नोटिस है उसको देख लेते हैं। तो अब जब यहाँ पर ये जो पांचवा जो हमारा नोटिस है हम इस पर आ गए हैं और ये है पीजीटी इंग्लिश और मेल POST CODE है यहाँ पर पच्चीस बटे बीस के लिए। और इसमें क्या कुछ कहा गया है, on the scrutiny of the document e dossier has been notice that the sum of the candidate upload e dossier with deficient document. तो डिफिशिएंट यहाँ पर कुछ इसमें डॉक्यूमेंट में कहीं भी जा पाई गई है, तो इसलिए यहाँ पर ये जारी हुआ है। और ये आप देख सकते हैं रोल नंबर और साइड में रिमार्क्स बताए गए हैं क्या कुछ कमी है और कितने इसमें ये कैंडिडेट है आप ये देख सकते हैं। तो अठारह ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके डॉक्यूमेंट में यहाँ पर कमी पाई गई है।
तो ये अठारह हैं, अब वो अठारह कैंडिडेट। और नंबर चार में कहा गया इनके लिए डोसर का लिंक एक्टिव हुआ है और ये रहेगा उनतीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस लेकर आठ बारह दो हज़ार इक्कीस तक। तो इससे पहले पहले जिस भी डॉक्यूमेंट में कमी है ये दोबारा से अपलोड करने होंगे। तो ये आप इसमें देख सकते हैं। तो ये जो हमारा यहाँ पर पांचवा नोटिस था। तो अब जब हम यहाँ पर जो छठा जो नोटिस है उसको देखेंगे। तो अब जब यहाँ पर जो छठा जो हमारा नोटिस है हम इस पर आ गए हैं और ये है पीएचडी फाइन आर्ट फीमेल के लिए, POST CODE चौरासी बटे बीस के लिए। और इसमें क्या कुछ है आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर भी जो है कुछ ये कमी दिखाई गई है। तो ये रोल नंबर है, कैटेगरी और साइड में रिमार्क्स बताए गए हैं। क्या कुछ कमी है आप ये देख सकते हैं। और यहाँ पर रहेंगे ये ग्यारह कैंडिडेट। तो ग्यारह जो कैंडिडेट है इनके डॉक्यूमेंट में यहाँ पर कुछ कमी इसमें दिखाई गई है। और ई डोसर का लिंक यहाँ पर इनके लिए दोबारा से एक्टिव हुआ है छब्बीस ग्यारह से लेकर तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक। तो इससे पहले पहले आपने जो भी कुछ डॉक्यूमेंट में कमी है ये अपलोड करने होंगे और ईमेल एसएमएस भी आपके पास आ चुका होगा। तो आप ये देख सकते हैं। तो ये जो हमारा यहाँ पर छठा जो नोटिस था। तो अब जब यहाँ पर जो सातवां जो नोटिस है उसको देख लेते हैं। तो अब जब यहाँ पर जो सातवां जो हमारा महत्वपूर्ण नोटिस है हम इस पर आ गए हैं और नोटिस नंबर चौदह जीरो तीन P H D economics male के लिए अंडर POST CODE है छियासठ बटे बीस। और ये आप देख सकते हैं डोसर ऑफ छः कैंडिडेट, ई डब्ल्यू एस का एक है, यू आर का एक, ओ बी सी के तीन, एस सी का कोई नहीं और एस टी का एक candidate. Number have been found deficient. तो यहाँ पर भी इनके डॉक्यूमेंट में कुछ कमी पाई गई है। तो ये आप अपने रोल नंबर और कमी यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऐसे जो है यहाँ पर छः कैंडिडेट के नाम जारी हुए हैं और ये डोसर का लिंक इनके लिए एक्टिव हुआ है छब्बीस ग्यारह से लेकर तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक। ईमेल एसएमएस जो आपके पास पहुंच चुका होगा तो ये आप देख सकते हैं। आपके लिए लिंक रहेगा यहाँ पर छब्बीस से लेकर तीस ग्यारह तक। तो ये जो है यहाँ पर हमारा जो है सातवां नोटिस था। अब जब हम यहाँ पर जो लास्ट जो नोटिस है उसको देख लेते हैं। तो अब जब हम आ गए हैं हमारे आठवें नोटिस पर। नोटिस नंबर है यहाँ पर सत्तावन और सब्जेक्ट है notice for release of marks and calling e dossier for the post of technical assistant electronics and communication में। POST CODE है एक सौ बारह बटे बीस।
और the written examination online mode tier one recruitment in respect of the post was conducted on आठ सितंबर 2021 और द मार्क्स ऑब्टेन 425 candidate हुए have duly appeared in written exam आठ सितंबर 2021 have been upload on the board website. Candidate can view their marks by login their O R S. तो ओ आर एस पर जाकर आप अपने मार्क्स को देख सकते हैं जहाँ से आपने फॉर्म फिल किया था। और क्या कुछ यहाँ पर कट ऑफ मार्क्स बताए गए हैं ये आप देख सकते हैं। The minimum marks of calling e dossier out of 200 में से यू आर के एक सौ छः, ई डब्ल्यू एस के पचानवे पॉइंट पाँच जीरो, ओ बी सी के अठानवे पॉइंट सेवन फाइव, एस सी जो है इसके अट्ठासी पॉइंट सेवन फाइव है और एस टी के इकहत्तर हैं। तो ये यहाँ पर जो है इसमें मार्क्स आप देख सकते हैं। और ई डोसर का लिंक इनके लिए एक्टिव हुआ है, ये आप देख सकते हैं छब्बीस ग्यारह से लेकर दस बारह दो हज़ार इक्कीस तक। तो इससे पहले पहले अपने डॉक्यूमेंट ये अपलोड जो है करने होंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे आठ जो है महत्वपूर्ण नोटिस थे। अब जब हम यहाँ पर जो, जो एक और जो महत्वपूर्ण अपडेट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो डी टी प्लस पी के द्वारा नौ तारीख से लेकर अठारह नवंबर तक जिनके एग्ज़ाम लिए गए थे उनकी आंसर की जारी कर दी गई है। और अगर आपने अपने आंसर की नहीं देखी है तो इस, इसके ऊपर हमारे द्वारा पहले वीडियो बना दी गई है, तो आप, आप वीडियो पर जाकर अपनी आंसर की को चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से आप आंसर की को देख सकते हैं। तो ये जो हमारी महत्वपूर्ण अपडेट थी। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले इस प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट पाने के लिए। और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।